क्लीन स्वीप हो चुका है। आज एक बार फिर से sal vs kam के बीच होने वाले मैच के बारे में बात करेंगे। इस मैच आपको सारे नए प्लेयर्स है, कौन सा बल्लेबाज आपको रन्स बनाते हुए नजर आएगा, कौन सा बॉलर आपको बॉलिंग से विकेट लेकर के देगा, कौन से ग्यारह प्लेयर्स को आप अपनी टीम में रख करके स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो। इस मैच के लिए आपके लिए pitch report क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, सभी चीजों पे वन बाय वन बात करेंगे। बस चैनल पर नए आए हो, पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना। आपके लिए फ्री का लाल बटन है, इसके लिए हम बहुत मेहनत करते हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना। उसके अलावा अगर आपको टॉस हो जाने के बाद, लाइनअप आ जाने के बाद, हमारी आखिरी के पांच मिनट में हमारी फाइव टीम से हो, जिस टीम से आप खुद इस मैच में पैसे लगाने वाले, तो आपको मैं टेलीग्राम से ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। टेलीग्राम से का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स दोनों जगह दे रखा है, तो जाओ अभी कभी वहाँ पे ज्वाइन हो जाओ। टेलीग्राम से पे ही मैं अपने ग्यारह प्लेयर पूरे क्या मैं इसका सभी चीजें टॉस हो जाने के बाद अपडेट कर देता हूँ। सबसे पहले टेलीग्राम से लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में दे रखा है, ज्वाइन हो जाओ। सबसे पहले बात करो कौन सी टीम जीत सकती है। बता दूं काम की टीम ने आखिरी जो अपने पांच मैचेस खेले, तीन मैचेस जीत कर दो मैचेस हार कर। वहीं अगर सॉल की बात करें, इससे पहले इसने कोई भी सीजन नहीं खेल रखा है, नई टीम बनी है लेकिन टीम अच्छी है, आप कभी भी इसको जीतते हुए देख सकते हो। उसके बाद अगर मैं इस मैच के pitch report की बात करूं तो ये जो मैच हो रहा है कैपेलो के मैदान के ऊपर देखने को मिल रहा है। इस मैच के अंदर ये मैच कैपेलो के मैदान के ऊपर आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे आपको निन्यानवे रन का एवरेज स्कोर देखने को मिला हुआ है आखिरी के चार मैचेस में, यानी कि कहीं ना कहीं आपको रन्स बनते हुए नजर आ सकते हैं। अब बात करें एक प्ले के एनालिसिस पे, यानी कि विकेट कीपिंग सेक्शन में आपके लिए दो अच्छे ऑप्शन है। पहला यहाँ से आर एल्फोंस और दूसरा यहाँ से पी पी आर रन्स। अगर पी पी आर रंगा की बात करूँ, इससे पहले जो इसने सीजन किया, किया खेला हुआ है वहाँ पे बल्लेबाजी में ओपनिंग कर रहा किया हुआ है, प्लस विकेट कीपिंग से भी पॉइंट्स दिला के गया हुआ है। आखिरी के ग्यारह मैच में वन एटी नाइन रन बनाया हुआ है, तो आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। और आप चाहो तो यहाँ से आर एल्फोंस को भी ले सकते हो, जिसका बॉलिंग से भी रिकॉर्ड अच्छा है। आखिरी के चार मैचेस में इसको दो विकेट भी मिले हैं, प्लस बल्लेबाजी में भी चार मैच के अंदर करीब करीब आपको उनसठ के करीब रन बना करके आ रहा है, तो ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन तो बन सकता है। बाकी मैं इसको अभी तो मैं इसलिए नहीं ले, ले रहा हूँ क्योंकि मेरे पास काम के प्लेयर्स इससे भी ज़्यादा शानदार हैं। कौन से होंगे उसके आगे बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ से आपको तो दी कर दिया, इसका नाम बल्लेबाज हुआ, लेकिन कई सीजन में इसको बल्लेबाज में तीसरे नंबर पे और बॉलिंग से एक से दो ओवर दिया जाता है। आखिरी के जो इसने नौ मैचेस खेले वहाँ पे चार विकेट भी बॉलिंग से लेकर के आ रहे हैं, प्लस नौ मैच के अंदर करीब करीब आपको सत्तासी के करीब रन भी बना करके आ रहा है, यानी कि ना ही बल्लेबाजी बहुत अच्छी है और ना ही गेंदबाजी। उसके बाद मैं यहाँ से किसके साथ जाने वाला हूँ, यहाँ से सबसे पहले मैं एच खान के साथ जाऊंगा। अगर मैं हसीम खान की बात करूँ, आखिरी सीजन में सॉल की टीम की ओर से बल्लेबाजी में ओपनिंग कर रखा है और आखिरी की जो इसने सोलह मैचेस खेले वहाँ पे करीब करीब आपको तीन सौ उनतीस के करीब रन बना करके आ रहा है, यानी कि काफी अच्छा रिकॉर्ड है बल्लेबाजी से। तो मैं इसको अभी मैं लूंगा उसका वी चतुर्वेदी।
इसका बल्लेबाजी से एवरेज जो है एवरेज की तरह है, यानी कि 15 के करीब का एवरेज आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इसकी कमजोरी है, इसको बॉलिंग मिलती नहीं है। अब बल्लेबाजी काफ़ी नीचे भेजा जाता है, पांचवें नहीं तो छठे नंबर बल्लेबाजी के लिए भेजा जाएगा, तो जो थोड़े बहुत रन्स हैं वो कभी-कभी बना देता है। इसी वजह से मैं अपनी टीम में नहीं रख रहा हूँ। मैं यहाँ से उस्मान मलिक का जाऊँगा, इसकी भी बल्लेबाजी थोड़ा नीचे आती है, लेकिन ये बॉलिंग भी कर सकता है। आखिरी जो इसने सेवनटीन मैचेस के लिए वहाँ पे एटीन विकेट भी लेकर के आ रहा है, अठारह विकेट भी, प्लस सेवनटीन मैच के अंदर करीब करीब आपको चार सौ इक्यावन के करीब रन भी बना करके आ रहा है, यानी कि बल्लेबाजी से तो कुछ ज़्यादा ही अच्छा रिकॉर्ड है। मुझे भरोसा नहीं है, मुझे ऐसा लग रही है बीस ओवर के मैचेस का रिकॉर्ड है, क्योंकि उस्मान मलिक ने इससे पहले जो सीजन खेला वो बीस ओवर के मैचेस में ही सीजन खेल करके आ रहा है, तो ये चीज़ याद रखना। उसके बाद यहाँ से बात करें तो आपके लिए एक और अच्छा ऑप्शन है सेरी भत्त। अगर ये वही सेरी भत्त हुआ जिसके बारे में मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि अभी तक शकल लगाई नहीं गई है, और ऐसे नाम अगर आप देखोगे तो क्या लिख कर क्या रहा है, सहेर यार भत्त। मुझे लग रहा है ये सेरी भत्त ही है, क्योंकि सेरी भत्त का ना रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। आखिरी की जो उसने सेरी भत्त ने 19 मैचेस खेले हुआ है, वहाँ पे आपको 24 के एवरेज से रन बना कर क्या रहा है। ऐसा बल्लेबाज, ऐसा बैट्समैन देखा जाए, इसका रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। तो अगर ये वही सेरी भत्त हुआ तो आपके लिए शानदार ऑप्शन है, भले ही नया प्लेयर लेके बहुत रन मार रहा है। उसके अलावा यहाँ से आपके लिए कौन अच्छा ऑप्शन हो सकता है, यहाँ से ए ईजाद भत्त, ये दोनों प्लेयर्स आपके लिए जीएल के लिए प्लेयर्स हाई पॉइंट के लिए एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। ये दोनों प्लेयर्स को आप अपनी टीम में ले सकते हो, दोनों आपको एक बल्लेबाजी से ठीक ठाक करके दे सकता है और एक बॉलिंग से आपको अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है। और राउंडिंग ऑप्शन बात को नंबर वन चॉइस यहाँ से वी लुबर, जिसका बल्लेबाजी भी काफी अच्छा और गेंदबाजी से भी अच्छी बॉलिंग करके दे सकता है। आखिरी के उन्नीस मैचेस में इसने करीब करीब आपको सोलह विकेट भी लेकर के आया हुआ है, प्लस बल्लेबाजी में भी 19 मैच के अंदर करीब करीब आपको 271 के करीब रन भी बना करके आ रहा है, यानी कि आखिरी कोर्स में रन भी बना करके आपको दे सकता है 15 20 25 तक का, और बॉलिंग से भी अच्छी बॉलिंग करके देगा। आखिरी के प्लेयर्स की बात करूंगा उससे पहले बता दूं, वीडियो टीम एक और इनिशियल टीम है, डेमो टीम बना के एक प्लेयर का एनालिसिस बताने के लिए। बाकी अगर आपको फाइव टीम से हो, जिस टीम से मैं खुद इससे अच्छा पैसे लगाने वाला, तो आपको मैं टेलीग्राम से ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। टेलीग्राम से का लिख रहे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स दोनों जगह दे रखा है, तो जाओ अभी अभी टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाओ, वहीं पे मैं अपने ग्यारह प्लेयर पूरे क्या मैं इसका सभी चीजें टॉस हो जाने का सबसे पहले अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम से का लिंक है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से दे रखा है, क्योंकि यूट्यूब की वीडियोस में सोची होती चीजें कवर कर पाना बहुत मुश्किल है। जैसे कि मान लो लाइनअप में कोई चेंजेस हो गए प्लेयर्स में, कोई ऐसा प्लेयर हो जो ना खेल रहा हो, तो वो सारे अपडेट्स मैं अपने टेलीग्राम से पे फ्री में अपडेट करता हूँ। टेलीग्राम से अगर लिंक मैंने दे रखा है, ज्वाइन हो जाना, फ्री की चीज़ है, फ्री की चीज़ मत छोड़ना। उसके बाद यहाँ से एच वर्धक के भी साथ जाऊंगा, जिसके पास एक्सपीरियंस लेवल दोनों टीम में मिलाकर के सबसे ज्यादा है। आखिरी के जो इसने 19 मैचेस खेले हुआ है, वहां पे इसने करीब 15 विकेट भी लेकर के आया हुआ है, प्लस 19 मैच के अंदर करीब 16 के एवरेज से रन भी बना करके आ रहा है। तो बल्लेबाजी भले ही इस सीजन में मुझे लगता है थोड़ा नीचे भेजा जा सकता है, लेकिन कई ऐसा सीजन गया हुआ जहां पे एच वर्धक ने कैप्टनसी भी कर रखा है अपनी टीम के लिए, तो इसको मैं अपनी टीम में जरूर रखूंगा। उसके अलावा यहाँ से और R Bilal Siddiqui one of the best wicket taker bowler है, डोमेस्टिक लेवल के ऊपर एकदम से कमाल की बॉलिंग करके आए हुआ, आखिरी के 17 मैच के अंदर 18 विकेट भी लेकर के आ रहा है, प्लस बल्लेबाजी में भी 17 मैच के अंदर 189 के करीब रन भी बना करके आ रहा है। यानी कि गेंदबाजी जो है मेन है, बॉलिंग बहुत अच्छी करता है, दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा। उसके बाद यहाँ से पी जैकब को भी मैंने एज अ बॉलर अपनी टीम में लेना लिया हुआ है। आखिरी के सेवन मैचेस में फाइव विकेट लेकर के आ रहा है, बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं दिख रहा है, बल्लेबाजी से भी कुछ खास नहीं है, बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं दिख रहा है, लेकिन मैंने आखिरी सीजन में इसको बॉलिंग करते हुए देखा है, इसको बॉलिंग से अक्सर ही दो ओवर पूरा मिल जा रहा था, तो इस वजह से मैंने अपनी टीम में लिया हुआ है। बाकी अगर आप चाहो तो पी जैकब को अपनी टीम से निकाल सकते हो, मैं अपनी टीम से इसको निकाल सकता हूँ, लेकिन उसके लिए अभी मैं और ज़्यादा सोचूंगा और ज़्यादा डीपली जाऊँगा। वीडियो बना देने के बाद, टॉस हो जाने के बाद, लाइनअप आ जाने के बाद आखिरी के बीस मिनट में, तो उसके लिए हमारे टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना, वहीं पे मैं अपने सारे अपडेट्स दे दूंगा। सबसे पहले यहाँ से तुषार शर्मा, आखिरी के छः मैच में चार विकेट लेकर क्या रहे, आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो। उसके बाद यहाँ से बात करें के राणा, करतर नाला ना मतलब सॉरी करतन नाना, इसने आखिरी के जो चौदह मैच खेले हुए यहाँ पे बारह विकेट लेकर के आए हुआ है, तो आप चाहो तो इसके भी साथ जा सकते हो। और उसका बाद ए फाइल, इसका रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, आपको कैम की टीम की ओर से ए फाइल को नहीं निकालना है, दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, सेवन मैच जो आखिरी खेला हुआ है वहाँ पे आठ विकेट लेकर के आ रहा है, तो बॉलिंग से रिकॉर्ड अच्छा है, बल्लेबाजी में भी आपको रन बना करके थोड़े बहुत दे सकते हैं, दस पंद्रह रन, तो इसको मैं अपनी टीम में जरूर रखूंगा। उसके बाद यहाँ से गोपीनाथ भी आपको बॉलिंग से एक से दो ओवर करके दे सकता है, लेकिन ज़्यादा अच्छा ऑप्शन जी नज़ीर और जे उल्ला रहेंगे, मैं इन दोनों को लेने वाला हूँ, क्योंकि सॉल की टीम के प्लेयर्स को भी हमें अपनी टीम में थोड़ा सा पिक करके चलना चाहिए। तो जी नज़ीर और जे उल्ला के साथ जाऊँगा, दोनों आपको बॉलिंग से दो दो ओवर पूरा करेंगे और दोनों इस टीम के मेन बॉलर्स आखिरी सीजन में दोनों ने मिल करके जिस तरीके की बॉलिंग किया था, किसी मैच जी नज़ीर तो किसी मैच जे उल्ला, तो किसी मैच जे उल्ला तो किसी मैच जी नज़ीर, तो दोनों आपको अच्छी बॉलिंग करके दे रहा था, कॉम्बिनेशन दोनों काफ़ी अच्छा बना करके चल रहा है, तो मैंने अपनी टीम में दोनों को ले लिया है। मैं अपनी टीम में एक चेंज कर सकता हूँ कि के नाना को ले सकता हूँ, यहाँ से तुषार शर्मा को ले सकता हूँ, अगर मुझे लगेगा ईजिली कैम की टीम ये मैच जीतने वाली है तो फिर ये मेरे में चेंज हो सकते हैं। अब बात करते हैं अपने कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी के। स्मॉल लीग में मैं किसको बनाने वाला हूँ, ग्रैंड लीग में मैं किसको बनाने वाला हूँ। उससे पहले बता दूं, आखिरी के चार पांच महीनों से मैं अपना पूरा पैसा जो इलेवन चैलेंजर्स और विजाद इलेवन ऐप के ऊपर लगा रहा हूँ। इसका सबसे बड़ा रीजन है फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन आपको सबसे ज़्यादा लो एंट्री फीस जो इलेवन चैलेंजर्स और विजाद इलेवन ऐप के ऊपर ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे कहने बस एक बार अपने हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करके देखो, बिना हारे आपके सौ रुपये बचा लोगे, सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के रुपये दस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करोगे तो बिना हारे आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे, सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के रुपये। उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट के बीच में बोनस के भी पैसों यूज करने लगेगा सारे कॉन्टेस्ट के ऊपर। तो अगर आपको लो एंट्री फीस चाहिए हो या फिर लो कंपटीशन लेवल चाहिए हो या फैंटेसी दुनिया आपका लॉस हुआ तो इनमें से किसी भी कंडीशन में मेरे कहने से एक बार इलेवन चैलेंजर्स अब विजाद इलेवन में से किसी एक ऐप के ऊपर अपना ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाना शुरू कर दो।
इलेवन चैलेंजर्स और विजाद इलेवन दोनों एप्लीकेशन का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे रखा है, जाओ अभी कभी डिस्क्रिप्शन में जाओ, मेरे कहने पे डाउनलोड करो और एक बार खेलना शुरू कर दो। इस मैच के अंदर मैं भी अपने पूरे पैसे जो इलेवन चैलेंजर्स और विजाद इलेवन पे ही लगाने वाला हूँ, तो आप भी ज़्यादा से ज़्यादा यहीं पे खेलना, आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि यहाँ के यूट्यूबर्स को मैं टारगेट करने वाला हूँ, जिससे कि हमारी टीम के इलेवन चैलेंजर्स और विजाद इलेवन पे जीतने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इलेवन चैलेंजर्स और विजाद इलेवन दोनों एप्लीकेशन का मैंने आपको डाउनलोड डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जाओ अभी कभी लिंक से डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लो और मेरे साथ खेलना शुरू कर लो। क्या इसके बात करें तो आप बिलाल सिद्दीकी के साथ कैपेंसी और वी लूबर के साथ वाइस के में जा रहा हूँ। अगर उस्मान मलिक को बल्लेबाजी में ओपनिंग कराया जाए, ऊपर भेजा जाए, तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा। अगर शेरी भट्ट को ओपनिंग कराया जाए या तीसरे में भेजा जाए तो ये भी आपके लिए वाइस कैप्टनसी के लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। अगर यहाँ से वर्धक को अपनी कैप्टनसी मिल जाए, इस टीम में के लिए कैप्टनसी करे, बल्लेबाजी गेंदबाजी सब कुछ करे, तो ये भी आपके लिए अच्छा प्लेयर रहेगा। यानी कि ये कुछ ऐसे प्लेयर्स जो अच्छा करके आपको इस मैच से ईजिली दे सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों के प्ले का पूरा एनालिसिस बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो सोने का लाइनअप आने के बाद हमारी फाइव टीम से हो तो टेलीग्राम से जो है आपके मस्त पिक होना है, टेलीग्राम से लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स दोनों जगह दे रखा है। उसके अलावा आपको इलेवन चैलेंजर्स और विजाद इलेवन एप्लीकेशन से लेकर फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम है तो बिना कुछ सोचा Instagram पे एक मैसेज कर देना। Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, एक घंटे के अंदर आपको प्रॉब्लम सोल्यूशन का दे दूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद, जय जय भारत दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना।